SPN9news देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं anuja. पंजाब में बेहतर नाटकीय ढंग से हुए नेतृत्व परिवर्तन को हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज ने एक बड़ी साजिश बताया है। विज ने कांग्रेस का गंभीर आरोप लगाते हुए मुख्यमंत्री बदलने के फैसले को राष्ट्र विरोधी चाल करार दिया है। उन्होंने कहा है कि navjot singh sidhu को पंजाब की सत्ता में लाने के लिए पाकिस्तानी की खतरनाक राष्ट्र विरोधी साजिश बताया है। हालांकि अब उन्होंने पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री captain amrinder singh को राष्ट्रवादी सोच वाला व्यक्ति बताकर तारीफ की है। विज ने कहा है कि कैप्टन को सिर्फ इसलिए हटाया गया क्योंकि वो रास्ते में बाधा बन रहे थे। अनिल विज ने गुरुवार को ट्वीट कर कहा है कि पंजाब में पाकिस्तान समर्थक पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान और वहां के आर्मी चीफ जावेद बाजवा के दोस्त navjot singh sidhu और उनके साथियों को सत्ता में लाने की कांग्रेस की राष्ट्र विरोधी गहरी साजिश है। वहीं कांग्रेस भविष्य में पंजाब और पाकिस्तान को नजदीक लाना चाहती है। बीते दिनों पंजाब कांग्रेस में चल रहे घमासान के बीच नए मुख्यमंत्री के रूप में charanjeet Singh chaani की नियुक्ति के बाद विज ने उन पर कटाक्ष किया था। विज ने कहा था कि जो व्यक्ति अपने सभी फैसले सिक्के उछाल कर लेता हो वह इसके लायक नहीं है। वहीं चन्नी ने सोमवार को पंजाब के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। विज ने सोमवार को ट्वीट कर कहा था कि पंजाब में कांग्रेस किसे मुख्यमंत्री बनाए और अपनी गाड़ी पर कौन सा इंजन लगाए यह कांग्रेस का अंदरूनी मामला है, परंतु जो इंजन कदम कदम पर टॉस करके चलता हो उससे पंजाब का क्या हाल होगा उसका अंदाजा लगाया जा सकता है। विज ने पंजाब कांग्रेस और एक डूबती जहाज के बीच समानांतर बताई हैं और अस्थिर करार भी दिया है। उन्होंने कहा है कि राजनीतिक विकास के पीछे पार्टी के भीतर आंतरिक संघर्ष है। आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए। बाकी और खबरों के लिए जुड़े रहिए SPN9news के साथ।